नमस्कार भाइयों, आज हम बात करेंगे महान गणितज्ञ और खगोलशास्त्री आर्यभट्ट की आर्यभट्ट की संक्षिप्त जीवनी के द्वारा। जीवन की कठिनाइयों से लड़कर गणित के क्षेत्र में एक महान योगदान देने वाले गणितज्ञ आर्यभट्ट के विषय में बात करने का समय है। एक समय की बात है, जब भारत में गणित की खोज और विकास करने वाले अलग अलग गणितज्ञ उभर रहे थे। इसमें से एक महान गणितज्ञ आर्यभट्ट थे। आइए हम उनके जीवन का सफर करें। आर्यभट्ट का जन्म चार सात छह बीसी में भारत के केरल प्रांत में हुआ था। उनके पिता का नाम कानाद था, जो एक गणितज्ञ थे। उनके पिता ने ही आर्यभट्ट को गणित की शिक्षा दी। आर्यभट्ट के जीवन में एक महत्वपूर्ण संयोग हुआ था जब उन्होंने वारामिहिर के पास गणित की शिक्षा प्राप्त की। आर्यभट्ट के द्वारा अध्ययन करने के बाद वारामिहिर ने उन्हें स्वयंसेवक के रूप में अपने घर में रखा। आर्यभट्ट ने सूर्यमंडल पर आधारित कई गणितीय सूत्रों की खोज की थी। उन्होंने प्राचीन गणित के तरीकों को सुधारकर नए सूत्र बनाए, जो आगे चलकर गणित की दुनिया में बहुत महत्वपूर्ण साबित हुए। आर्यभट्ट ने गणित के क्षेत्र में अनेक महत्वपूर्ण योगदान किए। उन्होंने ब्रह्मगुप्त सिद्धांत के आधार पर गणित के नए सूत्र बनाए, जो बाद में पश्चिमी गणित के लिए आधारभूत बन गए। आर्यभट्ट ने गणित के अलावा खगोल विज्ञान में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने सूर्यमंडल की उच्चता की मापन करने के लिए नए तरीकों का उपयोग किया। आर्यभट्ट के लिखित ग्रंथों में से सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है आर्यभट्टियम। इस ग्रंथ में उन्होंने गणितीय सूत्रों, उदाहरणों और गणितीय प्रयोगों को संकलित किया है। आर्यभट्ट में एक नई पहचान बनाई। उनका योगदान गणित और खगोल विज्ञान के लिए अमूल्य है। उनकी महानता को याद रखना चाहिए और उनका जीवन एक प्रेरणादायक उदाहरण होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको आर्यभट्ट की यह छोटी सी जीवनी पसंद आई होगी। इस वीडियो को शेयर करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।